हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आज आपके सामने लेके आया हूँ बहुत ही स्पेशल Recipe chicken Nawabi moti kebab. आज हम बताएंगे आप अपने घर, होटल, रेस्टोरेंट में बहुत ही आसान तरीके से चिकन नवाबी मोती कबाब कैसे बना सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन Recipe है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आपने क्या करना है, वीडियो को देखना है लास्ट तक, स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए। चलिए हम Recipe को शुरू करते हैं। तो चिकन नवाबी मोती कबाब बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है CHICKEN BREAST BONELESS। तो हमने ले लिया है CHICKEN BREAST BONELESS। तो हमने पहले से टिक्के को कट कर रखा है। अब आपने इसमें कट लगाना है। तो आपने जो टिक्के का साइज है उसको बीच से पतला करना है थोड़ा सा, ताकि आपका स्टफिंग करने में आसानी हो जाए। तो हम नाइफ से इसको टिक्के को थोड़ा थोड़ा सा पतला कट कर ले रहे हैं। तो आपने इसी तरीके से कट कर लेना है। अगर आपके पास ब्रेस्ट पीस अक्खा है तो आप उसमें से स्लाइस निकाल सकते हैं पतला पतला। मेरे पास अक्खा स्लाइस, अक्खा ब्रेस्ट पीस नहीं था तो हमने टिक्के में से ही इसको निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं आपने बिल्कुल इसी तरीके से निकाल लेना है जैसा कि हम निकाल रहे हैं। तो हमारा ये मैग्नेट हुआ चिकन है, आप बिना मैग्नेशन के भी बना सकते हैं। तो हमारा पहले से मैग्नेशन था चिकन में, इसलिए चिकन में थोड़ा सा कालापन दिख रहा है। तो आप अगर मैग्नेट करके बनाना चाहते हैं तो मैग्नेट करके भी इसको बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। तो हमने कट लगा लिया है। अब आपने इसको रख लेना है एक बॉल में। तो हमने इसको बॉल में रख लिया है। इसको रखने के बाद आपने क्या करना है, मेथी ले लेना है, उसको बॉयल कर लेना है। बॉयल करके उसका पानी निकाल लेना है। तो हमने हरी मेथी ली है जिसको हमने बॉयल कर लिया था। बॉयल करके पानी निकाल के इसको आपने चॉप कर लेना है। तो आप देख सकते हैं हम कितना महीन चॉप कर रहे हैं। आपने बिल्कुल इसी तरीके से चॉप कर लेना है। आप मेथी की जगह पालक या ग्रीन कोरिएंडर, हरी धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम मेथी ले रहे हैं, मेथी से बढ़िया फ्लेवर आता है। आपने मेथी इसमें डालना है या आप पालक भी डाल सकते हैं। तो अब आपने लेना है एक बॉल, इसमें ऐड करना है 3 टेबल स्पून AMUL CHEESE grate हुआ। साथ में आपने ऐड कर देना है मेथी जो कि हमने चॉप करके रखा हुआ है। आप इसमें पालक भी यूज़ कर सकते हैं। तो 1 टेबल स्पून चॉप आपने मिर्ची ऐड कर देना है। साथ में आपने ऐड करना है इसमें CHATMASALA। तो 1 टी फोर स्पून हम इसमें CHATMASALA ऐड कर रहे हैं और आपने इसमें कुछ भी नहीं डालना है। CHATMASALA डालने के बाद आपने इसको बढ़िया तरीके से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे मिला रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आपने स्टेप बाय स्टेप मिला लेना है बढ़िया तरीके से मसाले को। जब आपका मसाला बढ़िया तरीके से मिल जाए तो आपने स्टफिंग करना है एक एक करके। तो हम स्टफिंग करने के लिए हमने चिकन को रखा, उसके बाद थोड़ा सा मसाला ऐड करके इसको हम स्टफिंग कर रहे हैं। आपने बिल्कुल इसी तरीके से आराम से स्टफिंग करना है, आपका चिकन फटना नहीं चाहिए, अंदर अच्छे तरीके से स्टफिंग हो जाना चाहिए। तो आप बिल्कुल बढ़िया तरीके से स्टफ कर लें चिकन को। तो आप देख सकते हैं हम एक एक करके आपको दिखा रहे हैं स्टफ करके। हम एक एक करके सारा चिकन को स्टफिंग कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने सारे चिकन को स्टफिंग कर लिया है। अब इसको हम रखेंगे साइड में। उसके बाद हम बनाएंगे इसका मसाला। तो मसाला बनाने के लिए सबसे पहले आपने ले लेना है एक बॉल।
तो हमने लिया है एक बॉल, इसमें हम ऐड कर रहे हैं टू टेबल स्पून HANGCURD यानी दही। तो आपने इसमें दही ऐड कर देना है। साथ में आपने ऐड करना है दो से थ्री टेबल स्पून भर के AMULCREEM। तो हमने फ्रेश क्रीम ऐड किया है। हाफ टेबल स्पून हम ऐड कर रहे हैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट। साथ में हम ऐड करेंगे half table spoon green chilli का पेस्ट। तो आपने साथ में टू पिंच आपने ऐड कर देना है सॉल्ट यानी नमक। आप इसमें ब्लैक सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो वन टी फोर स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं वाइट पेपर। साथ में हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आमचूर पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं। तो वन टी फोर स्पून हमने ऐड किया ILACHIPOWDER खुशबू के लिए। टू पिंच हमने ऐड किया है ब्लैक पेपर क्रैश। तो आपने ब्लैक पेपर ऐड कर देना है। एक टेबल स्पून आपने लेमन जूस ऐड करना है। टू टेबल स्पून आपने ऐड कर देना है रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल डालने के बाद आपने मसाले को बढ़िया तरीके से मिला लेना है। मसाला मिलाने के बाद आपने मसाले को टेस्ट कर लेना है। ज़्यादा स्पाइसी आपका मसाला ना होना चाहिए, माइल्ड होना चाहिए, ना ज़्यादा चटपटा होना चाहिए। मीडियम में आपने इसको बना लेना है। अब आपने चिकन को बढ़िया तरीके से सारे चिकन को मसाले में मिला लेना है एक एक करके। तो आप देख सकते हैं हमने बढ़िया तरीके से चिकन को मिला लिया है। मिलाने के बाद हम इसको स्टफिंग करेंगे प्याज में। तो प्याज में स्टफिंग कैसे करना है अभी हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। तो आपने एक प्याज लेना है, साइड से कट लगा के आपने छिलका को निकाल लेना है एक साइड को। तो देख सकते हैं हमने कैसे स्टफ किया है चिकन को प्याज में। आपने बिल्कुल इसी तरीके से ओनियन में चिकन को स्टफिंग कर लेना है बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपने स्टफ कर लेना है जैसा कि हम कर रहे हैं। तो हमने सारे प्याज में स्टफिंग कर लिया है चिकन। अब हम पनीर टिक्के वाली सरिया में इसको खोस रहे हैं। आपने बिल्कुल इसे इसी तरीके से खोस लेना है। अगर आप घर पे बनाना चाह रहे हैं तो आपने क्या करना है, नॉन स्टिक पैन पे लो फ्लेम पे इसको बना सकते हैं। एक टेबल स्पून ऑयल डाल के आपने ढक्कन को ढक देना है। उसके बाद आपने सात से आठ मिनट उसको पकने देना है, आपका कबाब बन के तैयार हो जाएगा। तो हमने सरिया में बढ़िया तरीके से लगा लिया है चिकन को। अब इसके ऊपर आपने बढ़िया तरीके से मसाला लगा लेना है, क्योंकि प्याज बहुत सरकती है तो मसाला आपने अच्छे तरीके से इस पर लगा लेना है बढ़िया तरीके से, ताकि मसाला आपके प्याज के ऊपर भी रहे और हमारा मसाला ऑलरेडी चिकन के अंदर भी है। अब इसको हम रोस्ट करेंगे तंदूर में पाँच मिनट के लिए। सबसे पहले हम इसको पाँच मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, उसके बाद दो से तीन मिनट और रोस्ट करेंगे। तो हमारा पाँच मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं। हम आपको दिखाते हैं हमारा चिकन में कलर कैसा आया है। आप देख सकते हैं हमारा चिकन में कितना बेहतरीन कलर आ गया और कितना बेहतरीन दिख रहा है। अब इस पर हम ऑयल लगा देंगे। आपने ऑयल लगा देना है। अगर आपके पास ऑयल ना हो आप बटर भी लगा सकते हैं, देसी घी भी लगा सकते हैं आप, आपके पास जो अवेलेबल हो आप लगा दें। अब आपने दो से तीन मिनट और इसको पकाना है। तो हम दो से तीन मिनट और पका लिया है चिकन को और बढ़िया तरीके से हमारा चिकन पक चुका है। अंदर से चीज़ भी निकल रही है और बहुत ही बेहतरीन इसका खुशबू है, बहुत ही बेहतरीन लग रहा है। अब आपने इसको फ्रिजलर पे निकाल लेना है। अगर आपके पास फ्रिजलर ना हो तो आप प्लेट पे भी इसको निकाल सकते हैं।
तो हम एक एक करके सारे चिकन को बढ़िया तरीके से सिजलर पे निकाल लेंगे। आपने इसी तरीके से चिकन को निकाल लेना है जैसा कि हम निकाल लें। तो आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन दिख रहा है हमारा चिकन और कितना खूबसूरत देखने में लग रहा है। अगर आपको ये Recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Recipe को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।